तो बहनों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी देने वाला हूँ। जैसे कि आप लोगों के द्वारा काफ़ी सारे कमेंट पूछे जा रहे हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप से लाभार्थी को हम लोग डिलीट कैसे कर पाएंगे। जैसे कि बच्चों को लेकर काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही है कि बच्चे का नाम दो बार तीन बार ऐड हो चुका है, या मान लीजिए कि किसी बच्चे का आपने पोषण ट्रैकर ऐप में रजिस्ट्रेशन किया है और उस बच्चे के माता-पिता उस बच्चे का नाम किसी दूसरे स्कूल में लिखवा देते हैं, तो उस कंडीशन में उस बच्चे का नाम हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप से कैसे डिलीट कर पाएंगे। तो आज की ये जो टॉपिक है इसी के बारे में है। तो आज के इस वीडियो में आपको पोषण ट्रैकर ऐप में जो डिलीट करने का ऑप्शन है उसके बारे में आपको क्लियरली मालूम चल पाएगी और आपकी जो कन्फ्यूज़न है कि हम लोग पोषण ट्रैकर ऐप से बच्चे को डिलीट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे और इसका डिलीट करने का सही तरीका क्या है। सही तरीका इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि कुछ आंगनबाड़ी बहनें जो है वो एक तरीका है जिस तरीके को अपना के पोषण ट्रैकर ऐप से लाभार्थी को डिलीट कर रही हैं, तो वो तरीके के बारे में भी बताऊंगा कि वो तरीका सही है या गलत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट रहेगी जो हमेशा से रहती है, वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, जैसे कि आप सभी को पता है कि पोषण ट्रैकर ऐप में जब से डिलीट वाला ऑप्शन हटा दिया गया है तब से आप लोगों को कई सारी परेशानियां होती है। सबसे पहले तो देखिए, जो आंगनबाड़ी बहनें इस तरीके से अगर किसी लाभार्थी को डिलीट कर रही हैं तो वो तरीका मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे लाभार्थियों वाले पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे किसी एक बच्चे की कैटेगरी में आ जाते हैं, जैसे कि छः माह से तीन वर्ष वाले बच्चे की कैटेगरी में आ जाते हैं। आने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करते हैं और प्रोफाइल अपडेट में आ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद सबसे नीचे एक ऑप्शन दिया होता है कि क्या लाभार्थी की मृत्यु हो गई है। यहाँ पे आपको इंग्लिश में डिसीज भी देखने को मिलता है। तो ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन से भी आप लोग अगर चाहें तो पोषण ट्रैकर ऐप से लाभार्थी को डिलीट कर सकते हैं, लेकिन इसका एक कंडीशन है कि यहाँ यहाँ पे सीधे लिखा हुआ है कि क्या लाभार्थी की मृत्यु हो गई है, यानी कि अगर उस बच्चे की मृत्यु हो गई है तब आप लोग इस ऑप्शन को चूज कीजिएगा, वरना इस प्रकार से कोई भी कंडीशन नहीं है तो इस ऑप्शन को चूज नहीं करना है और इस प्रकार से लाभार्थी को डिलीट नहीं करना है, क्योंकि ये जो तरीका है वो बिल्कुल गलत तरीका है। आपको इस प्रकार से लाभार्थी को डिलीट नहीं करना है। सही तरीका क्या है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सही तरीका जो है वो आपको क्या करना है कि आपको अपने एल एस मैम का नंबर ले लेना है, या फिर आप अपने ऑफिस में जाती हैं तो वहाँ पे आपको सबसे पहले एल एस मैम से संपर्क करना है और आपको अपने पोषण ट्रैकर ऐप से जो भी बच्चे को डिलीट करना है या तो आप उसको एक पेज में लिख लीजिएगा, उसका नाम, उसके माता-पिता का नाम, जो भी डिटेल्स है उसको आप लोग एक पन्ने में नोट कर लीजिएगा और सीधे जाके मैम से बोलिएगा कि मैम हमें इस बच्चे को पोषण ट्रैकर ऐप से हटाना है और ये ये कंडीशन है। तो आप लोग इस प्रकार से जाके वहाँ पे मैम से बोलिएगा तो मैम अपने आईडी से उस बच्चे को वहाँ से डिलीट कर देंगी।
तो ये जो तरीका है वो सही तरीका है, बाकी कोई तरीका नहीं है जिससे कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में किसी लाभार्थी को डिलीट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको किसी लाभार्थी को अगर डिलीट करवाना हो तो आपको एल एस मैम से संपर्क करना ही पड़ेगा। बाकी अभी पोषण ट्रैकर ऐप में अभी कोई ऐसी अपडेट नहीं आई है जिससे कि आप लोग लाभार्थी को डिलीट खुद से कर पाएँ। तो उम्मीद है आप लोगों को आज के इस वीडियो से जानकारी मिल गई होगी कि पोषण ट्रैकर ऐप से बच्चे को कैसे डिलीट करना है। अब आपकी सारी कन्फ्यूजनें भी दूर हो गई होगी। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी बहनों का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।